Hello everyone, welcome back to our channel Edu Ethics. So if you are new to this channel, hi, my name is Shirja Mathur and I will be very grateful if you take a moment and subscribe to our channel below. तो आज हम करेंगे पास्ट continuous tense, जिसका आप सब लोगों को बहुत ही टाइम से इंतज़ार था और वो टॉपिक आज हम लेके आ चुके हैं। सो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और उसके साथ ही आप नोटिफिकेशन बटन जो कि उसके साथ बेल आइकन बना हुआ है उसमें भी क्लिक कर दीजिए और एक ऑल ऑप्शन आता है ऊपर, मतलब उसी में जब आप क्लिक करेंगे उसमें दबा दीजिए, ठीक है। तो आपको सारे हमारे जो नोटिफिकेशंस हैं वो मिल जाएंगी। And please tell your suggestions and your queries. आपकी जो भी क्वेश्चंस हैं वो आप हमको कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं, हम पूरा कोशिश करेंगे उसको पढ़ने की, ऑफ कोर्स पढ़ेंगे ही वो तो हम। चलिए आज हम शुरू करते हैं past continuous. What do you mean by past? Past मतलब क्या होता है? सो आई थिंक पास्ट मतलब होता है भूतकाल, हिंदी में जिसको हम भूतकाल कहते हैं, ठीक है। भूतकाल यानी कि वो कल जो कि बीत चुका है, जो पास्ट हो चुका है, मतलब जो कि हो चुका है, ठीक है। That's your past tense. What is, what do you mean by continuous? Continuous मतलब होता है वो काम जो कि आप कंटिन्यूअसली कर, करे जा रहे हैं, वो पास्ट में भी हो सकता है, then present में भी हो सकता है। चलिए शुरू करते हैं पास्ट continuous tense को शुरू। The past continuous tense also as the past progressive tense refers to a continuous action or state that was happening at some point in the past. तो इसमें आपको पास्ट कंटिन्यूअस का मतलब भी बता रखा है। पास्ट continuous tense को हम प्रोग्रेसिव टेंस भी बोलते हैं। ये रेफर करता है एक कंटिन्यूअस एक्शन को या फिर स्टेट को जो कि हैपन हो रही है at some point in the past, ठीक है, जो कि हैपन हुई है, हैपन which is happening, जो कि हैपनिंग हो रही है पास्ट में। लेकिन I was wash, तो अब आपको थ्रू सेंटेंसेस, अगर आप सेंटेंसेस को पढ़ेंगे तो आपको उसको अच्छे समझ में आएगा। I was washing my car, When the accident happen. तो जैसे कि हमने पहले भी पढ़ा था कि कंटिन्यूअस में हमेशा I N G लगता है, I N G, ठीक है। साथ में अभी हम पास्ट कर रहे हैं, जैसे हमने प्रेजेंट में देखा था I am, she is, ठीक है, लेकिन पास्ट में वही हम यूज़ करेंगे, जैसे कि I was, we were, she was, right, ऐसे। तो I was washing my car when the accident happen, मैं अपनी कार धो रहा था जब वॉशिंग माई कार, हाँ, जब एक्सीडेंट हुआ, ठीक है। Then the past continuous, जिसको हम प्रोग्रेसिव, देखिए आपसे पूछा जा सकता है कि हम पास्ट कंटिन्यूअस को और क्या कहते हैं, तो हम पास्ट कंटिन्यूअस को प्रोग्रेसिव टेंस भी बोलते हैं। I was watching TV when she called, मैं टीवी देख रही थी जब उसने मुझे बुलाया, बुलाया था। पास्ट कंटिन्यूअस, देखिए हमने देखा था प्रेजेंट में, प्रेजेंट continuous tense और प्रेजेंट टेंस में भी पॉजिटिव सेंटेंसेस होते हैं, नेगेटिव सेंटेंसेस होते हैं, क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। एंड then देखिए प्रेजेंट टेंस में भी होता है, सिंपल, देखिए प्रेजेंट continuous tense में भी होता है, सिंपल प्रेजेंट में भी होता है, एंड then यही पूरी चीज़ पास्ट टेंस में भी होती है एंड पास्ट कंटिन्यूअस में भी होती है, फ्यूचर टेंस में भी होती है, ठीक है। चलिए हाँ, सेंटेंसेस देख लेते हैं। Abhi was talking to his friends, Abhi अपने दोस्तों से बात कर रहा था, या फिर आप अगर उसको नेगेटिव सेंटेंस में ले तो Abhi was not talking to his friends, Abhi अपने दोस्तों से बात नहीं कर रहा था। Riddhi and Kashvi was singing in the music class, तो रिद्धि और काशवी जो है वो अपनी सिंगिंग क्लास में म्यूज़िक गा रही थी, मतलब सिंग कर रही थी अपनी म्यूज़िक क्लास में, रिद्धि और काशवी। अगर इसको मैं नेगेटिव में लूँ तो Riddhi and Kashvi were not singing in the music class. The boys were shouting in the playground, जो बॉयज़ हैं वो प्लेग्राउंड में शाउट कर रहे थे, ठीक है। जब हम सिंगुलर की बात कर रहे हैं तो हम वॉज लगाएँगे, लेकिन जब हम प्लूरल की बात कर रहे हैं जैसे बॉयज़, गर्ल्स, we, दे, तो इसमें हम वर यूज़ करेंगे। The boys were, the girls were, we were, they were, okay. चलिए, the boys were shouting in the playground, तो जो बॉयज़ हैं वो प्लेग्राउंड में शाउट कर रहे थे, ठीक है। अगर इसको हम नेगेटिव में ले तो boys were not shouting in the playground, तो ऐसे ही आप not not जो करते हैं वो नेगेटिव में आते हैं, ठीक है।
The girls were painting the posters ठीक है? तो गर्ल्स जो है वो पोस्टर्स में पेंटिंग कर रही थी। वर आएगा। वान्या वान्या एक सिंगुलर है। इसमें सिर्फ़ एक पर्टिकुलर बच्ची की बात हो रही है। वान्या की बात हो रही है। So Vanya was feeding the little puppies Vanya जो है, वो लिटिल पपीज़ को फ़ीड कर रही है। पास्ट कंटिन्यूस क्वेश्चंस देखते हैं अब। What were you doing when the alarm went off last night? ठीक है तो what were you doing तुम क्या कर रही थी when the alarm went off last night तुम क्या कर रही थी जब अलार्म जो है वो ऑफ़ हो गई थी लास्ट नाइट को? Were you calling me when I emailed you this afternoon were you calling me sorry क्या तुम मुझे कॉल कर रही थी जब मैं तुमको ईमेल कर रही थी इस आफ्टरनून में को? What was she doing this time yesterday तो what was क्या वो कर रही थी इस दिस टाइम इस टाइम यस्टरडे में? What she doing what was she doing वो क्या कर रही थी this time yesterday then past continuous negative sentences में she wasn't doing her work when I meet her. अच्छा ये wasn't ऐसे जो weren't wasn't weren't ऐसे शब्द आपको शायद कंफ्यूज कर सकते हैं। तो इसका मैं मतलब समझा दूँ। So she was not doing ठीक है? ये शॉर्ट फॉर्म्स में लिखा जाता है। आप चाहे तो पूरा भी लिख सकते हैं। शी इसमें लिखा है she wasn't doing her work when I meet her या फिर she was not doing her work when I meet her they weren't cleaning the room they were not cleaning the room my mom wasn't in the kitchen when I called her तो my mom was not in the kitchen when I mean call when I called her. We weren't playing football during the games class. या फिर we were not playing the playing football during the games class. ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। ओके तो बस इतना ही था। तो बेसिकली बहुत।